हे दोस्तों क्या आपको Harry Potter के बारे में पता है क्या आप Harry Potter देखना पसंद करते हैं या फिर क्या आपने Harry Potter के बारे में सुना है Harry Potter is a great movie, a great play, a great cartoon, a great movie, a great story आगर आप इसे बहुत अच्छे से पढ़ेंगे बहुत अच्छे से देखेंगे या फिर आप देखेंगे तो बहुत इच्छे से और अच्छे से आपको पता लगए की आखिवश यह है क्या और आज के बार में बात करने का क्या मतलब है तो ये आज है 2 मई मतलब आज के दिन इसे इंटर्नेशनल हैरीपॉर्टर's day के नाम पर भी मनाया चाता है और जो इनके followers हैं उनको ये बात पता होगी जो Harry Potter को पसंद करते हैं जो Harry Potter की series पसंद करते हैं उनको ये बात पता होगी कि आज International Harry Potter's Day है तो आप Harry Potter's Day को कैसे मना सकते हैं कैसे उसके लिए मतलब कैसे उसे celebrate कर सकते हैं तो इस वीडियो के अंदर थोड़ो सा ही चाने होगी इससे बहले मैं आपको थोड़ो सा बता दो कि क्या है Harry Potter क्या कहां से आया और क्या मतलब आपको ये जानके हैरानी होगी कि जब ये book first time publish हुई थी तो इसकी 500 million copies मतलब आज तक बिक चुकी है और जादा ही हो गई होगी अब तो 500 million मतलब की 500 million किताबे आज तक बिक चुकी हैं और वो भी single author के द्वारा जिसने इसे लिखा उस single author के द्वारा 500 million copies इसकी बिक चुकी है और आज की दिन आज का day declare कैसे हुआ मतलब आज के दिन ही international harry potter's day क्यों मनाया जाता है UK के प्राइम मिनिस्टर डेविट कैमराउन इन्होंने आज के day को declare करा था as a international holiday of harry day harry potter's day के नाम से तो यह आज की टाइम पर यह ऐसा हुआ मतलब ऐसे हुआ था और मैं उस author की किताब की बात कर रहा हूं जिसको बारा बार रचक किया गया है और उसके बाद भी आज उसने record बना दिया है single जब वो publish हुई तो उसने 500 million से ज्यादा copy sold करी और अपने नाम पर वर्ल्ड genius record भी highest selling series by single author के नाम पर उन्होंने अपने मतलब की genius world record भी बनाया और आज के दिन को आप अगर celebrate ही करना चाहते हैं अगर आप harry potter के fan followers हैं या आप harry potter को पसंद करते हैं तो आज के दिन आप क्या कर सकते हैं मैंने आपको दो movies के link दिये हैं इंदे video description और मैंने बच्चों के लिए भी हैं अगर आप यह childhood में हैं और अगर आप अब भी अपना childhood celebrate करना चाहते हैं तो मैंने उसमें नीचे android games भी दी हैं और आप उन android games को खेल भी सकते हैं download करके और अगर आप Harry Potter के बारे में ज्यादा कुछ जाना चाहते हैं या फिर उसे जानने में इच्छों के हैं या फिर आप जानना चाहते हैं कि कौन Harry Potter क्या Harry Potter कैसा Harry Potter तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं मैंने वीडियो की description में तीन किताबों की link दिया आपको जिसे कि आपको पूरी तरीके से पता लग जाएगा कि कौन है Harry Potter और पूरी तरीके से कि मतलब उसकी कहानी क्या है और जो किताब लिखी गई है वो है क्या किताबे तो इससे आपक पिसे लिएू से आपको